दोस्तों नमस्कार, हम बात करेंगे आज से एक नए टॉपिक पे। वो टॉपिक है system on chip. System on chip को और दूसरे नाम से भी जाना जाता है, जिसको बोलते हैं SoC. System on chip embedded system का बहुत ही बढ़िया you know एक सब टॉपिक है। बेसिकली जनरली जो आप एम्बेडेड सिस्टम पढ़ते हैं उसमें बेसिकली माइक्रो प्रोसेसर्स या माइक्रो कंट्रोलर्स पे ख़त्म कर देते हैं, है ना। थोड़ा बहुत कोडिंग लेवल पे जाते हैं, लेकिन आजकल जो एडवांसेस चल रहे हैं टेक्नोलॉजी के हिसाब से, तो उसमें क्या हो रहा है कि एक ही चिप के अंदर मतलब आपको चार कोर मिलेंगी, मेमोरी मिलेंगी, मेमोरी एक कैश के फॉर्म में, है ना, प्लस कंट्रोलर्स भी मिल जाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन बनती कि एक सिंगल चिप के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें इनबिल्ट मिलती हैं। तो हम इसको देखेंगे कि किस चिप में कौन सा कितना परसेंट कंपोनेंट है, क्या-क्या है, तो इसको ऑब्ज़र्व करेंगे। बेसिकली इसको जैसे एग्जांपल के तौर पे दिखाया, इसमें सीपीयू भी आ गया, पोर्ट कंट्रोलर भी आ गया, इसके साथ हमारा टाइमर एंड काउंटर्स आ गए, इसके साथ हमारे और भी फीचर्स आ गए, जैसे पीपी पेरीफेरल प्रोग्राम में पेरीफेरल इंटरफेस आ गया, पेरीफेरल कंट्रोलर आ गया, डीएमए आ गया, को प्रोसेसर्स आ गए। इसमें अंदर मैं और भी इसको जटिल बना सकता हूँ, मैं आपको पिक्टोरियल फॉर्म में पूरा दिखाऊंगा। तो बेसिकली ये ऐसी व्यवस्था जिसमें आपका पूरा सिस्टम जो है एक चिप के अंदर हो। ये प्रैक्टिकली ऐसा नहीं है कि प्रैक्टिकली पूरा सिस्टम होगा ही, इसका मतलब ये है कि ऐसी अरेंजमेंट जिसमें आपका पूरे जो मेजर कंपोनेंट्स जो हैं वो आपके सारे एक, एक सिंगल आईसी के अंदर आ जाएंगे, तो उसको बोलेंगे सिस्टम ऑन चिप। या तो वै, वैसे भी ये नाम से ही बहुत क्लियर है। तो बेसिकली इसके अंदर हम कवर क्या-क्या करते हैं, देखते क्या-क्या हैं, तो हम अपनी इस प्लेलिस्ट में शामिल करेंगे इंट्रोडक्शन, उसके बाद हम देखेंगे कि किस तरीके से किस तरीके के सिस्टम्स होते हैं, प्रोसेसर आर्किटेक्चर्स, प्रोसेसर आर्किटेक्चर्स को हम फॉलो करेंगे। बेसिकली I S A जो होता है, जैसे eight zero eight five, eight zero eight six, eight zero five one जो होते हैं, इनके मोर और लेस थोड़े बहुत थोड़े बहुत तो हमने देखे हुए होते हैं। तो उस, उससे आगे बढ़ के चीज़ें कैसे गई, तो हम देखेंगे नेटवर्क ऑन चिप क्या होता है, मॉड्यूल ऑन चिप क्या होता है, मतलब सिस्टम ऑन चिप्स के अलग-अलग वेरिएशंस देखेंगे। ऑन चिप मेमोरी किस तरीके से काम करती है, क्योंकि जब प्रोसेसर के साथ यदि आप मेमोरी कंपोनेंट रखते हैं तो आपको देखना पड़ेगा कि मेमोरी किस तरीके से काम कर रही है। तो ऑन चिप मेमोरी की फंक्शनलिटी, ये सारी चीज़ें जो हैं हम इस प्लेलिस्ट में कवर करेंगे। इस प्लेलिस्ट के अंदर जो आपको मतलब मोटे-मोटे तौर पे आपको इंट्रो मिलेगा, प्रोसेसर आर्किटेक्चर के बारे में जानने को मिलेगा, इसी के साथ ही एक इंटरकनेक्शन जो होता है, क्योंकि इनमें आपस में कनेक्शन बनाना है, यदि आपस में कनेक्शन नहीं होगा तो ये ढंग से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगी, और कम्युनिकेट नहीं करेंगी तो प्रॉब्लम्स चालू हो जाएंगी। तो इसके लिए इंटरकनेक्शन टेक्निक्स होती हैं, उस इंटरकनेक्शन टेक्निक्स पे हम फॉलो थोड़ा सा फोकस करेंगे, ठीक है, जिसके अंदर आपकी अलग-अलग तरीके की टेक्निक्स आ गई, जैसे आर्बिट्रेशन टेक्निक हो गई, आर्बिट्रेशन कैसे किस तरह से काम करता है, आर्बिट्रेशन के प्रोटोकॉल हो गए, टोपोलॉजी हो गई, ठीक है। साथ ही साथ में हम बहुत सारे बस स्टैंडर्ड्स फॉलो करेंगे। बस स्टैंडर्ड्स जैसे कि आपका कोर कनेक्ट हो गया, ठीक है, उसके बाद आपका एम्बा हो गया, ए एम बी ए हो गया, इस तरह से और हैं, एवलॉन है, बहुत सारे होते हैं। हम कुछ मेजर मेजर पे ही फोकस करेंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे। इसके बाद हम कोशिश करेंगे एक और टॉपिक को कवर करने की, जिसका नाम है आपका IP based system design, design of system, ठीक है। ये इसको हम कवर करेंगे और हम देखेंगे कि इसका प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेशन, SoC इम्प्लीमेंटेशन कैसे किया जाता है। तो ये और केस स्टडीज़ वो बीच बीच में आती रहेंगी, तो हम उसको उस पर भी ध्यान देंगे। बेसिकली थ्योरी सब्जेक्ट है और बहुत हद तक ये वी एच डी एल या वेरीलॉग पर डिपेंड करता है, है ना। इन लैंग्वेजेस को यूज़ करके हम करते हैं। मैं आपको एक रिस्क फाइव का एग्जांपल दिखाऊंगा, रिस्क फाइव। तो रिस्क फाइव का जो कोर आर्किटेक्चर आजकल बहुत चल रहा है मार्केट में, इसमें मैंने ऑलरेडी दो वीडियो बना रखे हैं, तो यदि आप चाहो तो एक बार इसको भी देख लेना। तो बेसिकली क्या हो रहा है कि जब से कंप्यूटर स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर्स बनाना है ना, जैसे क्वालकॉम का खुद का प्रोसेसर है, उसके बाद बहुत सारी चीज़ें जो इतने कॉम्पैक्ट साइज़ में आ रही हैं, तो वो कैसे करते हैं, उसकी पीछे टेक्नोलॉजी किस तरह क्या रहती है, वो किस तरह से काम करती है, इसकी फ्यूचर पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, और इससे रिलेटेड जो है स्टडीज़ या केस स्टडीज़ हम देखेंगे, ठीक है। और डाउट्स होते हैं बच्चों के, जैसे कि स्टूडेंट्स के, तो डाउट्स इस तरह का रहता है कि ये इसके लिए हमें सॉफ्टवेयर कौन सा यूज़ करना पड़ेगा। तो इसमें विवाडो सबसे है, बहुत अच्छा है, इंटेल या अल्टेरा का, अल्टेरा इंटेल का, क्वार्टस करके एक सॉफ्टवेयर आता है। ओके, ये इसमें इसमें बहुत ज़्यादा फैमिलियर नहीं हूँ, लेकिन हाँ मैंने विवाडो पे बहुत काम किया तो मेरे को विवाडो के बारे में मालूम है। सो विवाडो यूज़ कर सकते हो, किसी कोई सा भी पैकेज या यूज़ करना है, ऐसा कोई सा भी प्लेटफॉर्म जिस पे आप ये आपको ये दोनों चीज़ें मिल जाएं और आप टेस्ट बेंच क्रिएट कर सको, है ना। तो ये इन सब के बारे में आपको धीरे धीरे पता पड़ेगा, आप एक बार इसको देखिए, है ना, फिर हम आगे के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you very much.